हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों एक नई सीरीज की शुरुआत हो रही है 20 मिनट शो, और इस सीरीज के तहत हम लोग टॉपिक वाइज करंट अफेयर को कवर करेंगे। 2024 में एक एक टॉपिक उठाया जाएगा और जितने भी टॉपिक्स हैं करंट अफेयर के उनको आपको कवर कराया जाएगा। जैसे सूचकांक हो गया, इंडेक्स एंड रैंकिंग जो आज का विषय है, इसके बाद खेल खिलाड़ी, पुरस्कार सम्मान या आयोजन सम्मेलन, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स बने हुए हैं जिनको कवर कराया जाएगा। तो इस सीरीज को अगर आप प्यार और सम्मान बढ़िया से दोगे, बढ़िया से शेयर वगैरह कर दोगे, तब फिर ये सीरीज कंटिन्यू भी की जाएगी डेली, ठीक है ना। तो आप लोग इसको जितना ज़्यादा शेयर करोगे, जितना ज़्यादा देखोगे ध्यान से, उतना ही इस पर इफेक्ट देखने को मिलेगा आपको, उतना जल्दी कंटेंट। दूसरी बात, कंटेंट इसमें पूरा भरपूर होगा। मैं लिख करके भी लाया हुआ हूँ, पिछले डेढ़ घंटे से मैं इसमें लिख रहा था, जिससे आपको ये 20 मिनट में प्रोवाइड कर सकूँ। आप देखोगे जो भी कंटेंट है वो पूरा डिटेल के साथ है, सभी में आपको लिखा हुआ मिलेगा ऐसा रिपोर्ट। तो इंडेक्स और रैंकिंग जैसे अमूमन बाकी की जगह आप देखते होगे केवल क्वेश्चन आता होगा, आंसर आता होगा और उसके बाद खत्म हो जाता होगा, उसमें आधा अधूरा क्वेश्चन मिलता है। जैसे ये नहीं पता लग पाता कि पहले पर कौन है, भारत की रैंक अगर पता लग गई तो पहले पर, दूसरे पर, तीसरे पर कौन है, जारी करता कौन है, या बहुत सारी और भी हिडन चीज़ें, इन्फॉर्मेशन होती हैं जो नहीं पता लग पाती हैं। लेकिन इस वीडियो में सब कुछ आपको पता लगेगा, तो इसलिए डिटेल कंटेंट आपके साथ लाया गया है, शेयर किया गया है। आप लोग भी इसको शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, जिससे आने वाले समय पर आपको ऐसी और वीडियोस मिलती रहें, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। आई होप आपने वीडियो वगैरह लाइक कर दिया होगा। इसकी क्विज और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वो आप mjt ऐप की तरफ जाइए, MJT app Google Play Store पर आपको मिल जाएगा, वहीं से आप फ्री पीडीएफ सेक्शन में जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे और बेस्ट ई बुक सेक्शन में, सॉरी फ्री क्विज सेक्शन में जाकर क्विज प्राप्त कर पाओगे। ई बुक और वीडियो कोर्सेज भी हमारे आप ले सकते हो। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखो थोड़ा सा रूल सुन लो आप लोग को, भले से आपको देखो यहाँ पर मैं आंसर तो सबका बताऊंगा, लेकिन आपका भी, आपकी भी जिम्मेदारी बनती है जो क्वेश्चन पूछा जाए कोशिश करना आप लोग पहले आंसर करने की, ठीक है ना। चलिए तो मैं आपको आंसर तो करूंगा ही। ब्लूमबर्ग रिपोर्ट के अनुसार 100 बिलियन डॉलर की संपत्ति वाली पहली महिला अरबपति कौन बन गई हैं, बताइएगा कौन बन गई हैं 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली पहली महिला? तो ये बन गई हैं कौन, जल्दी बताइए कमेंट करके। ये बन गई हैं दोस्तों बेटन कॉट मेयर्स। ये लॉ ओरल ग्रुप है एक, उसमें टेथिस ग्रुप है, टेथिस ग्रुप की ये चेयरपर्सन है और इनकी मम्मी भी दुनिया की सबसे अमीर अरबपति थी, अब ये भी हैं, आ गई हैं इनकी मम्मी की मृत्यु के बाद, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत का इस्पात उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो देखो इस्पात के उत्पादन की बात की जाए तो यहाँ भारत की रैंक पूछी गई है, भारत की रैंक पूछी गई है। पहले पर कौन है? चाइना। ध्यान रखना टॉप पर चाइना है, ये पूछा जा सकता है आपसे। भारत ने 125.32 मिलियन टन कच्चा इस्पात का उत्पादन किया हुआ है और इसी के साथ भारत की रैंक है दूसरी, दूसरे स्थान पर भारत है इस्पात यानी स्टील के उत्पादन में।
और भारतीय इस्पात संघ के अध्यक्ष कौन है? नवीन जिंदल। नवीन जिंदल, ये ध्यान रखना, भारतीय इस्पात संघ के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अगला, Indian steel association. Aviation analytic firm Cirium द्वारा तैयार की गई 2023 की all time on time performance समीक्षा की भारतीय हवाई अड्डे को दूसरा स्थान मिला है। बताइए, ऑन टाइम परफॉर्मेंस समीक्षा के मामले में दूसरे स्थान पर कौन सा भारतीय एयरपोर्ट है? तो आप बताओगे कौन सा? बेंगलुरु एयरपोर्ट। बेंगलुरु एयरपोर्ट को कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ये भी ध्यान रखना। कैंपेगौड़ा, कैंपेगौड़ा जी कौन थे? यही बेंगलुरु के संस्थापक थे, बेंगलुरु के संस्थापक, ठीक है ना। इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये ध्यान रखना नाम है। बेंगलुरु के संस्थापक माने जाते हैं, संस्थापक माने जाते हैं कैंपेगौड़ा जी। तो उनके सम्मान में इस एयरपोर्ट का नाम कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और ऑन टाइम परफॉर्मेंस के मामले में ये दूसरे स्थान पर है पूरी दुनिया में, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में जारी भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर, महिलाओं के लिए शीर्ष शहर के मामले में कौन सा शहर शीर्ष पर है बताइए इस, इस Index में। तो ये एक रिपोर्ट पब्लिश हुई भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर 2023 की, और इस रिपोर्ट में टॉप पर कौन रहा? चेन्नई। चेन्नई भारत में महिलाओं के लिए सबसे अच्छा शहर है, लेकिन दिल्ली वहीं पर महानगरों में भारत के भारत में महिलाओं के लिए सबसे असुरक्षित शहर है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये रिपोर्ट कह रही है। देश में जितने महानगर है उसमें सबसे असुरक्षित महानगर महिलाओं के लिए दिल्ली है। रिपोर्ट किसने जारी किया है? अवतार ग्रुप ने ये जारी किया है रिपोर्ट, ठीक है। अगला, हेनले पासपोर्ट Index में भारतीय पासपोर्ट किस स्थान पर है? तो देखो इस साल दो बार रिपोर्ट आई हेनले पासपोर्ट Index की, एक बार जनवरी में आई तो उसमें भारत की rank 80 बताई गई, फिर फरवरी में एक नई रिपोर्ट आती है और उसमें भारत की rank बताई जाती है पचासीवीं, ठीक है ना। कौन सी भी? पचासीवीं। तो यहाँ 85 कर लीजिएगा। भारत जो है ये पचासीवें rank पर है और भारत बासठ देशों में फ्री वीजा एक्सेस के साथ है। Free visa access, free visa access मतलब कि यहाँ यहाँ जाने के लिए वीजा नहीं बनवाना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे बासठ देश है जहां से आप अगर जाना चाहो जहां पर, तो वीजा नहीं बनवाना पड़ेगा, वहां पर फ्री वीजा एक्सेस है। टॉप पर कौन है? तो इस बार देखिए टॉप पर छह देश हैं, France, Germany, Italy, Japan, Spain और सिंगापुर। ये छह देश एक साथ टॉप वन पोजीशन पर हैं, फर्स्ट rank पर हैं। अगला रिपोर्ट जारी करता है हेनले है, ठीक है। अगला, भारत में जारी global fire power military strength ranking में भारत किस स्थान पर है? तो मिलिट्री, दुनिया के सबसे ताकतवर मिलिट्री के मामले में भारत चौथे स्थान पर लगातार कई सालों से बना हुआ है। पहले पर अमेरिका है, दूसरे पर रूस है और तीसरे पर चाइना है। भारत चौथे पर। ये टॉप फोर ranking फिक्स है, चेंज नहीं हो रही है कई सालों से, ठीक है ना। चलिए अगला, हाल ही में जारी ब्रांड गार्जियनशिप Index में कौन सा, कौन शीर्ष पर है? ब्रांड गार्जियनशिप Index में इसमें कौन शीर्ष पर है? ये सभी भारतीय बिलेनियर हैं और इनमें टॉप पर हैं मुकेश अंबानी। कौन है? मुकेश अंबानी टॉप पर हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के। हाल ही में जारी विश्व बैंक की एलपीआई रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? तो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस Index आई है। देखो ये वीडियो में 45 क्वेश्चंस लिया हूं, जनवरी से लेकर के पूरा जून तक का ये कंटेंट है। जनवरी से जून तक का ये 2024 का पूरा का पूरा कंटेंट है आपके सामने, और इसमें आपको टोटल 45 क्वेश्चंस लिए गए हैं, लेकिन उनका सभी का डिटेल है, इसको आप 90 क्वेश्चन मानकर चलिए, 100 क्वेश्चन मान लीजिए मोटा मोटा। तो ये 100 क्वेश्चन अगर आप पढ़ डालोगे, अच्छे तरीके से तैयार कर डालोगे, जो कि मैं पूरा पूरा कंटेंट दे रहा हूं, तो आप बेहतरीन तरीके से इसमें एक कॉन्फिडेंस लेकर जाओगे। ठीक है, चलिए लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस Index जारी कौन करता है? ये रिपोर्ट विश्व बैंक जारी करता है, और इस रिपोर्ट में टॉप पर है सिंगापुर, सेकंड पर है फिनलैंड, और भारत की rank कौन सी है? तो भारत है इसमें अड़तीसवें स्थान पर। किस स्थान पर? अड़तीसवें स्थान पर। टोटल एक सौ उनतालीस देश में थे। हुरून इंडिया 500 की सूची में भारत के शीर्ष गैर सूचीबद्ध कंपनी कौन बन गई है? कौन सी ऐसी कंपनी है जो लिस्ट अभी तक नहीं हुई है, नॉन लिस्टेड कंपनी है, लेकिन सबसे ज्यादा कमाई कर रही है? तो वो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। आप जानते हो ये पुणे में स्थित एक फर्म है और इसी ने बनाई है कोविशील्ड। कोविशील्ड जिसका आपने पिछले दिनों में खूब नाम सुना और आपने वैक्सीन भी लगाई। 80 करोड़ से ज्यादा भारतीय इसमें लगा चुके हैं इस वैक्सीन को, और ये वैक्सीन में भी कुछ एरर्स भी देखने को मिली थी, हालांकि वो बहुत ही नाम मात्र में थी। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो पुणे में संस्था संस्था है, ये भारत की सबसे बड़ी नॉन लिस्टेड कंपनी है। अच्छा, अदार पूनावाला इसके सीईओ हैं। अदार पूनावाला जो हैं ये इसके सीईओ हैं, याद रखना। अगला, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट Index देखिए आ गया हेनले पासपोर्ट Index, और अब भारत पहुंच गया है पचासीवें स्थान पर। अगला, साइबर क्राइम रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? तो साइबर क्राइम रिपोर्ट आई जो, इसमें भारत है अस्सीवें स्थान पर। ध्यान रखना ये रिपोर्ट कैस्परस्की ने जारी की है। कैस्परस्की ने जो जारी की है इसमें भारत अस्सीवें स्थान पर है। और साइबर क्राइम, साइबर अटैक के मामले में कौन सा देश है, मतलब भारत की rank कौन सी है, तो उसमें दसवें स्थान पर है। ध्यान रखना साइबर क्राइम क्राइम पीड़ित, साइबर क्राइम पीड़ित के मामले में भारत किस स्थान पर है, तो आप बताओगे भारत इसमें है दसवें स्थान पर, टॉप टेन में इंटर कर गया है। अभी आगे मिलेगा आपको क्वेश्चन। ठीक है, अगला, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के शीर्ष 300 सहकारी समितियों में पहले स्थान पर कौन सी कंपनी है? दुनिया के शीर्ष 300 सहकारी समितियों में कौन सा स्थान पहले पर है, तो आप बताओगे इफ्को। ठीक है, Indian farmers fertilisers corporation limited. तो ये इफ्को जो है ये है उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। दिलीप सांघनी इसके अध्यक्ष हैं और अभी दोबारा से बनाए गए हैं, अभी दोबारा भी बनाए गए हैं, तो ध्यान रखना ये भी बात।
हाल ही में जारी वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो वैश्विक बौद्धिक संपदा यानी कि ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी Index, तो इस मामले में हमेशा यूके और यूएस टॉप पर रहते हैं। तो यूएस इस बार भी टॉप पर है, यूके सेकंड पर है, थर्ड पर है फ्रांस, ठीक है। ये लोग बौद्धिक संपदा के मामले में हमेशा टॉप पर रहते हैं। भारत किस स्थान पर है? तो भारत दोस्तों इस बार भी है बयालीसवें स्थान पर। भारत 38.64% एक्सेप्टेंस के साथ 42 स्थान पर है। इसको जारी किया है यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स ने ये रिपोर्ट को, ठीक है। अगला, हाल ही में जारी लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो देखिए लैंगिक असमानता सूचकांक इंपॉर्टेंट ये Index होता है, इसको ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट होता है ग्लोबल जेंडर इनइक्वालिटी Index. और इसमें भारत इस बार कितने स्थान पर आ गया है? इसमें भारत आ गया है 108वें स्थान पर। इसमें टॉप पर है डेनमार्क, सेकंड पर नॉर्वे है, थर्ड पर है स्विट्जरलैंड, ठीक है। और पिछली बार भारत 122वें पर था, इस बार चौदह स्थानों का चौदह स्थानों का सुधार हुआ है। और इसके साथ ही इसके साथ ही भारत जो है 108वें स्थान पर आ गया है। यूएनडीपी ये रिपोर्ट जारी करता है, यूनाइटेड नेशन का डेवलपमेंट प्रोग्राम। यूएनडीपी एक और रिपोर्ट जारी करता है मानव विकास सूचकांक, इसमें भारत की rank क्या है? तो बताइए इसमें भारत की rank क्या है? टोटल एक सौ तिरानवे देशों पर ranking जारी की इन्होंने, और इसमें भारत को रखा इन्होंने किसवें स्थान पर? एक सौ चौंतीसवें स्थान पर। भारत एक सौ चौंतीसवें स्थान पर है मानव विकास ह्यूमन डेवलपमेंट Index में। बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों, यूएनडीपी की ये दोनों रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लैंगिक असमानता और ह्यूमन डेवलपमेंट Index. वीडेम की यानी वेराइटीज ऑफ डेमोक्रेसी रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? तो वीडेम की ये डेमोक्रेसी Index आती है, एक और डेमोक्रेसी Index आती है ईआईयू की शायद, ठीक है। तो जो ईआईयू वाली आती है उसमें भारत छियालीसवें पर है, ध्यान रखना। जो ईआईयू की आती है उसमें भारत है भारत है छियालीसवें स्थान पर, ठीक है, 2023 में, अभी 2024 वाली आई नहीं है। और वीडेम की जो आती है इसमें भारत है 104वें स्थान पर। वीडेम इसको जारी करता है। ये दूसरा वाला है डेमोक्रेसी Index, इनका पैमाना अलग है, इनका पैमाना अलग है, चेक करने का तरीका अलग है अपनी रिपोर्ट जारी करने का, ठीक है। अगला, हाल ही में जारी डीएचएल कनेक्टेडनेस Index या कहें डीएचएल ग्लोबल कनेक्टेडनेस Index में भारत किस स्थान पर है? तो ग्लोबल कनेक्टेडनेस Index बताइएगा कमेंट करके भारत किस स्थान पर है। भारत 2022 में सड़सठवें पर था, इस बार टॉप पर सिंगापुर है, सेकंड पर नीदरलैंड है, थर्ड पर है आयरलैंड, और भारत किस स्थान पर है? भारत आ गया है बासठवें स्थान पर, 62 पोजीशन पर आ गया है। अगला, हाल ही में जारी 10 सर्वश्रेष्ठ पनीर डिजर्ट की सूची में भारत की रसमलाई किस स्थान पर आई? तो देखो रसमलाई, मुंह में पानी आया, ठीक है। 10 सर्वश्रेष्ठ पनीर डिजर्ट के मामले में एक रिपोर्ट पब्लिश की गई और इसमें टॉप पर पोलैंड का सेरनिक रहा। ये पोलैंड का एक पनीर का डिजर्ट है, मतलब दूध से बनने वाला डिजर्ट है सेरनिक, ये टॉप पर रहा और भारत की रसमलाई जो है ये रहे दूसरे पर। भाई खूब ढेर ढेर सारा रसमलाई खाओ और इसको ले आओ नंबर वन पर, है ना। ये सेरनिक फर्निक को हटाओ। विश्व खुशहाली सूचकांक 2024 में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो देखो वर्ल्ड वर्ल्ड हैप्पीनेस Index, ये हैप्पीनेस Index जो है ये विश्व खुशहाली दिवस या विश्व प्रसन्नता दिवस पर जारी किया जाता है। विश्व खुशहाली दिवस पर खुशहाली दिवस पर जारी किया जाता है। एक दिन साल भर में खुश रहने के लिए मनाया जाता है, क्योंकि दुनिया भर के लोग हैं दुखी, ठीक है, कुछ लोग अपने दुख से दुखी, कुछ लोग पड़ोसी के खुशी से दुखी। चलिए, तो विश्व खुशहाली सूचकांक में शीर्ष पर कौन है? फिनलैंड। भैया फिनलैंड हमेशा सबसे ज्यादा खुश रहता है। फिनलैंड कहता है कि हम तो भाई अलग हैं, आराम से फिन पूरा फन कर रहे हैं, फिन है फन कर रहे हैं, तो फनलैंड जो है ये टॉप पर रहता है हमेशा, फिन से फन। भारत की rank इस बार भी 126वीं है, पिछली बार भी 126वें स्थान पर था, पिछली बार भी 126वें स्थान पर था भारत, ये ध्यान रखना। शांति सूचकांक यहीं से याद कर लो, क्योंकि शांति सूचकांक में भी भारत 126वें पर था, लेकिन नई रिपोर्ट अभी आई तो शांति सूचकांक में भारत आ गया 116वें पर। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था 116वें पर शांति सूचकांक में भारत आ गया है। अगला, हुरून रिसर्च की 2024 ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार कौन सा शहर एशिया का नया अरबपति केंद्र बनकर उभरा है? देखो दोस्त, जितने भी Index ranking से अगर क्वेश्चन पूछा गया <coughs> इस वीडियो से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि इसमें आपका जनवरी से लेकर अभी तक का पूरा का पूरा कवर कराया गया है और ये वो रिपोर्ट है, मतलब ये मत समझना कि अरे सर मान लो 2022 का पूछ लिया, 23 का पूछ लिया, तो इसमें ऐसा नहीं होगा। Index ranking में सब नवीनतम ranking पूछते हैं, ठीक है। तो Index ranking में नवीनतम जितना है सब कुछ आपको बताया जा रहा है। तो यहाँ से अगर Index ranking से क्वेश्चन पूछा गया तो वीडियो के बाहर से आपको नहीं मिलेगा, और मैंने पूरा इसीलिए डिटेल भी दे दिया है। चलो, ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार कौन सा शहर एशिया का नया अरबपति केंद्र बनकर उभरा है? हुरून रिसर्च की ये रिपोर्ट है, हुरून ने इसे जारी किया है और इसके अनुसार एशिया में नया अरबपति केंद्र बन गया है मुंबई। एशिया में तो ये है टॉप पर और दुनिया में है तीसरे स्थान पर, मुंबई का डंका बज रहा है। दुनिया में अगर बात करें तो टॉप पर न्यूयॉर्क है, सेकंड पर लंदन है और तीसरे पर मुंबई है, ठीक है जी। अगला, फोर्ब्स द्वारा जारी अरबपतियों की सूची में शीर्ष पर कौन है? तो देखो फोर्ब्स द्वारा जब लिस्ट जारी की जाती है अरबपतियों की तो उसमें दुनिया भर के अरबपति शामिल किए जाते हैं। इसमें बर्नार्ड अर्नाल्ड जो है ये टॉप पर है। हालांकि एलन मस्क और बर्नार्ड अर्नाल्ड ऊपर नीचे होते रहते हैं, ठीक है, तो इसको लेकर के आप परेशान मत होना, ऊपर नीचे इनकी संपत्तियां घटती बढ़ती रहती हैं बेस्ड अपॉन शेयर मार्केट। अगला, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ईआईयू की बिजनेस एनवायरनमेंट ranking के अनुसार व्यापार करने के लिए दुनिया में सबसे अच्छा स्थान कौन सा है? बताइए, व्यापार करने के लिए सबसे अच्छा स्थान कौन सा है? तो आप बताओ कि सबसे बढ़िया स्थान कौन सा है? <clears throat> दोस्त अमेरिका है, अमेरिका है सबसे अच्छा स्थान। उसके बाद फिर सिंगापुर है दूसरे पर, थर्ड पर है डेनमार्क, ठीक है। भारत की rank है इक्यावनवीं, बिजनेस करने के लिए इक्यावनवें स्थान पर भारत है। हाल ही में विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में डोपिंग उल्लंघन उल्लंघन करने वाला शीर्ष देश कौन सा है? डोपिंग का सबसे ज्यादा उल्लंघन कौन करता है? तो इसमें भारत करता है, और ये वाडा की रिपोर्ट है। <coughs> वाडा बोले तो विश्व वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है। डोपिंग क्या है? जब कोई खिलाड़ी कोई ऐसा रासायनिक पदार्थ यूज करते हैं जिसकी वजह से उनकी खेलों में परफॉर्मेंस बढ़ जाती है, तो उसे कहते हैं डोपिंग किया हुआ, ठीक है। तो एंटी डोपिंग के मामले में ये भारत जो है डोपिंग के मामले में सबसे ज्यादा केस आते हैं भारत में। अभी आप देखिए बजरंग पूनिया पर बैन लगाया गया। हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न Index 2024 में शीर्ष पर कौन है? तो हुरून की ग्लोबल यूनिकॉर्न Index में टॉप पर दोस्तों अमेरिका है। अमेरिका में 703 यूनिकॉर्न है, दूसरे पर चाइना है और चाइना में 340 यूनिकॉर्न है, तीसरे नंबर पर भारत है और भारत में है 67 यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न क्या है? अगर कोई कंपनी की वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाती है तो वो कंपनी यूनिकॉर्न कंपनी कहलाती है, लेकिन वो कंपनी स्टार्टअप होनी चाहिए, ठीक है, सरकारी कंपनी नहीं। थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेशन जान लो, रेलवे एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो आप लोग के लिए सामान्य विज्ञान की ई बुक लाई गई है। ये ई बुक आपको मात्र निन्यानवे रुपए में मिल जाएगी। इस ई बुक को, इस ई बुक में देखो क्या क्या है, ग्यारह सौ प्लस आपको क्वेश्चंस मिलेंगे साइंस के। रेलवे में साइंस का वेटेज लगातार बढ़ता जा रहा है, आप देख रहे हो, और इंपॉर्टेंस भी इसका बढ़ता जा रहा है। साइंस अक्सर लोगों का चिंता का विषय होता है जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन इसमें एक्सप्लेनेशन के साथ थ्योरी भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं एग्जाम में, चाहे रेलवे जेई हो, रेलवे लोको पायलट हो, टेक्नीशियन हो, या फिर आपका एनटीपीसी में हुआ, इन सब के क्वेश्चंस में लिए गए हैं, प्रश्नोत्तर माध्यम में भी है, एक्सप्लेनेशन के साथ है। लास्ट में वन लाइनर भी दिया गया है जिससे आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ने में अच्छा लगे। इसके अलावा फिगर्स भी हैं जहां जहां पर जरूरी है, बायोलॉजी वगैरह हुआ, फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स भी हैं, ये सब ई बुक में आपको दिया गया है। ग्यारह सौ प्लस क्वेश्चन का मात्र निन्यानवे रुपए में, ए फोर साइज में है, प्रिंटेबल फॉर्मेट में आप इसे ले सकते हो, कलरफुल डिजाइन के साथ है। इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है, व्हाट्सएप पर आपको क्यूआर कोड भेजा जाएगा और इस क्यूआर कोड पर आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद वहीं व्हाट्सएप पर आपको ये ई बुक भेज दी जाएगी। बहुत सारे लोग पेमेंट करने के बाद कहते हैं सर मुझे बुक चाहिए, बुक चाहिए, तो भाई देखो ये बुक नहीं है, ये ई बुक है, ठीक है। एड्रेस वगैरह बहुत लोग भेज देते हैं, तो ये ई बुक है, व्हाट्सएप पर ही भेजी जाएगी, पीडीएफ फॉर्मेट में होती है। अब देखिए वीडियो को इतना ही रखते हैं क्योंकि अब अगले पार्ट में हम लोग बात करेंगे बाकी के क्वेश्चन। ये वीडियो लंबी हो जा रही है, तो ऐसे में अगर इस वीडियो की पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है टेलीग्राम से डाउनलोड कीजिए। सेकंड पार्ट जस्ट इसके बाद अगले दिन आ जाएगा और सेकंड पार्ट में हम लोग पूरा Index और Ranking कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो एक पार्ट में इतना रखते हैं, उसके बाद सेकंड पार्ट में बाकी, जिससे आप थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे तो आपको भूलेगा भी नहीं, अच्छे से तैयार भी कर लोगे, ओवरलोड नहीं होगा। और कल आप दूसरे क्लास में फ्रेश माइंड से बैठिए और पूरा तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं वीडियो में। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि आने वाले समय में ऐसे ही टॉपिक्स पर वीडियो आने वाली हैं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।